चलिए आज मैं आपको कुछ ऐसे प्रीपोजीसन के बारे में बताने वाला हूँ इस वीडियो लेक्चर में जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टन बहुत ही महत्पूर्ड हो सकते हैं तो चलिए देखते हैं कि आज का हमारा प्रीपोजीसन क्या है चलिए देखते हैं देखें आज के इस video lecture का यानि pre-position के इस class का इस video lecture का पहला preposition है on यानि आज हम आपको सबसे पहले on के बारे में बताएंगे कि on का use हम कि sense के लिए करते हैं और इसको कैसे use किया जाता है sentence को बनाने के लिए तो चलिए देखते हैं देखिए यहां पर बताया गया है कि on का यूज हम तीन जगह पे अलग अलग सेंस के लिए करते हैं तो वहाँ पे आप on का यूज़ करेंगे लेकिन इसके भी कुछ case है case क्या है कि किसी worst के उपर आप ये जानिए कि on का यूज़ हम पर के लिए वहाँ पे करेंगे जब एक object किसी दूसरे object के उपर होगा और वहाँ पर का sense आएगा तो वहाँ पे हम on का यूज़ करेंगे लेकिन इहाँ पे एक और case दिया है एक और information दिया है यहाँ पे देखे क्या है जब एक worst की सतय किसी दूसरे worst की सतय से क्या हो सटा हो अब यहाँ पे क्या बताया गया कि एक object होगा और उसके उपर कोई दूसरा object रखा होगा और उन दोनों का जो सतय होगा दोनों object का सतय होगा वो एक दूसरे से क्या होगा touch होगा यानि सता हुआ होगा चलिए इसको हम graph के माद्धम से समझते हैं देखते हैं कि graph में कैसे आपको बताया जाएगा जैसे माल लेजें यहाँ पर क्या है एक table है और table पर एक क्या रखी होई है किताब रखी होई है अब किताब क्या होगा एक object होगा और table क्या होगा दूसरा object होगा तो यहाँ पर देखें एक object दूसरे object के उपर है और इन दोनों का जो सता है यानि किताब का सतह है और टेबल का जो सतह है वह एक दूसरे से क्या है टच है तो यहां पर हम किसका यहां पर दो बार हो गया, sorry किताब मेज पर है तो आप किस तरह से बनाएंगे आप लिखेंगे The book is on the table The book is on the table यहां पर देखें on का यूज किया गया क्यों क्यों की यहां परकासंस आया था और यहां पर किताब कहां पर है टेवल के ऊपर है यानि ऊपर के सेंस के लिए आया था पर का सेंस इसके वज़े से यहां पर आन का यूज किया गया तो यहां पर मैंने आपको बताया कि आन का पहला यूज पहला सेंस क्या कहता है अब चलिए हम मूब करते हैं आन के दूसरे यूज पे और दूसरे सेंस पे कि आन का दूसरा यूज या दूसरा सेंस क्या कहता है द का यूज करेंगे जैसे यहाँ पर Monday आ गया Tuesday आ गया आपके sentence में तो वहाँ पर आप किसका यूज करेंगे इनके पहले यानि इनके साथ किसका यूज किया जाएगा अभी मैं आपको example के माधम से या example के थुरू बताऊंगा अब देखे अगर माल लीजिए डेट या तारिक आ रहा है तो उसके पहले भी आपको किसका यूज करना आउन का यूज करना जैसे यहाँ पर मैंने example में लिखा है to December 2022 अगर इस तरह से डेट आ रहा है तो वहाँ पर भी आप किसका यूज करेंगे आउन का यूज करेंगे जै सोमवार को तो सोमवार मैंने आपको क्या कहा दिन के पहले आप किसका यूज करेंगे आउन का यूज करेंगे आप सोमवार क्या है दिन है तो आप क्या करेंगे आन मंडे इस तरह से आप सेंटेंस को बनाएंगे जब आपके सेंटेंस में दिन आएगा जैसे सोमवार मंगल वुलवार, बुलवार. तो आप कुछ से पहले क्या करेंगे? अउन्का यूज़ कर देंगे. NET क्या है? मेरा दोस्त्त्त trout two janvari 2010 को पैदा हुआ था. अब यहाँ पे देखेigns, Resp sundry 2010 क्या है? यह two janvari 2010 यह क्या है? तारिक है. और तारिक के साथ मैंने आपको क्या कहा है आन का यूज करने के लिए तो आप किस तरह से बनाएंगे माई फ्रेंड माई फ्रेंड वाज बॉर्ड बॉर्ड ऑन तो जैनुरी जैनुरी 2010 इस तरह से आप आन का यूज करेंगे देखिए यहां पर क्या है डेट है इसके पहले मैंने किसका यूज किया आन का और यहां पर क्या है डे है यानि दिन है और इसके पहले किसका यूज किया गया आन का यूज किया गया तो आप यह कह सकते हैं कि आन का दूसरा यूज डे और डेट के साथ हम करेंगे अब हम बात करते हैं On के तीसरी यूस पे कि On का तीसरा यूस क्या कहता है जब आप तरफ बताते हैं तेखिए यहां पर तिसरा यूस तरह बताते क fiance तरह का साइट साइड या लिफ्ट साइड या लेफ्ट साइड तो यहां पर आप यूस करेंगे जैसे यह लिखा गया है Individual आप लिफ़ जैसे माल लीजिए यहां पर एक सेंटेंस हो आपके सामने कि रोहन दाई तरफ बैठा था तो देखें दाई तरफ के लिए आप क्या लिखेंगे रोहन रोहन वाज सिटिंग अन दा राइट साइड तो देखें यहां पर आन का यूज किया गया क्यों कि यहां पर हम क्या कर रहे हैं यहां पर हम तरफ बता रहे हैं तो तरफ बताने के लिए आप किसका यूज करेंगे आप तरफ बताने के लिए आन का यूज करेंगे तो यहां पर मैंने आपको बताया कि आन का यूज आप कह देखे, मैंने आपको क्या बताया on के पहले यूज के बारे में कि on का पहला यूज पर के लिए किया जाएगा जब एक वस्त किसी दूसरे वस्त के ऊपर होगा, और दोनों का सत्य क्या होगा, सटा हुआ होगा, वहाँ पर आप on का यूज करेंगे, और on का दूसरा use कहां पे करेंगे on का दूसरा use दिन और तारिक के साथ यानि अगर आपके sentence में जैसे यहां पे दिन या तारिक आएगा तो वहां पे आप on का यूज करेंगे और on का तीसरा use क्या कहता है कि on का तीसरा use आप जब side बताते हैं जैसे राइट साइड या लेफ्ट साइड तो आप किसका यूज करिए? आउन का यूज करिए तो overall मैंने आपको आउन के बारे में बताया चलिए अब हम move करते हैं अपने next preposition पे कि हमारा next preposition क्या है? तो देखिए आज का next preposition है यानि इस वीडियो का next preposition है विदिन यानि अब हम जानने वाले हैं विदिन के बारे में कि विदिन का यूज हम किस सेंस के लिए करते हैं देखे बहुत लोग इसको प्रणाउंस करते हैं विद इन विद थे करते हैं लेकिन इसको थे नहीं पढ़ना है इसको दे विदिन विदिन इसको कहना है तो देखे विदिन का यूज हम किस sense के लिए करते हैं विदिन का यूज किया जाता है कि अंदर के sense के लिए यानि जब के अंदर का sense आएगा तो आप विदिन का यूज करेंगे लेकिन एक condition है एक सर्थ है सर्थ क्या है कि किसी समय के अंदर होना चाहिए यानि यह ऐसा नहीं कि किसी room के अंदर या car के अंदर या किसी बंद, safe या आकरती के अंदर ऐसा नहीं समय के अंदर होना चाहिए वहाँ समय के अंदर का sense आना चाहिए तब ही आप within का यूच करेंगे के अंदर के sense के लिए अब यहां पर हम example के माधल से समझते हैं आपको 2 महीने के अंदर अंग्रेजी बोलना है अब यहां पर देखे क्या है कि अंदर का sense आया है लेकिन समय के अंदर दो महीने क्या है समय है और समय के अंदर आपको क्या करना है अंग्रेजी बोलना है तो समय के अंदर का संस आया ऐसा नहीं कि रूम के अंदर या किसी कार के अंदर इस तरह का संस नहीं आया है दो महिने के अंदर समय के अंदर का संसाया है तो यहाँ पर आप within का यूज़ करेंगे तो यह sentence बनेगा You have to speak English इस तरह से आप within का यूज़ करेंगे इस sentence के लिए अब यहाँ पर देखे एक sentence और है वह 10 मिनट के अंदर वापस आएगा यहाँ पर भी के अंदर का संसाया है लेकिन किस के अंदर 10 मिनट के अंदर यानि किसी समय के अंदर तो यहाँ पर भी आप within का यूज़ करेंगे तो आप यह कहेंगे He will come back He will come back within within 10 minutes 10 minutes तो यहाँ पर इस तरह से आप within का यूज़ करेंगे के अंदर के संस के लिए चलिए अब हम move करते हैं अपने next preposition पर कि हमारा next preposition क्या है तो देखे next preposition यानि तीसरा preposition आज के इस video lecture का है अगो अब हम जानने वाले हैं अगो के वारे में कि अगो का यूज़ हम किस संस के लिए करते हैं तो देखे अगो का यूज़ हम पहले के संस के लिए करते हैं लेकिन कब कहां पर पहले का संस आएगा जहां पर हम अगो का यूज़ करेंगे तो देखें यहां पर fact बताया गया है fact क्या है किसी बीते हुए समय के पहले यानि जब कोई बीता हुआ समय होगा और उससे पहले आएगा उस sentence में तो वहाँ पे आप अगो का यूज करेंगे sentence को बनाने के लिए इस sentence के लिए अब यहां पर देखे एक sentence दिया गया है for an example वह तीन दिन पहले आया है अब यहां पर जो समय है तीन दिन पहले वो क्या है वो बीत गया है अब उससे पहले कुछ काम हुआ है तो यहां पर पहले sentence आया तो आप किस तरह से इसको बनाएंगे या इस sentence के लिए इसको यूज करें तो देखे इस तरह से आपका sentence complete होता है और इस तरह से आप अगो का यूज करते हैं वह तीन दिन पहले आया है नेक्ट क्या है नेक्ट sentence आमन दो साल पहले अंग्रेजी सीख लिया अब यहाँ पर देखे यह जो दो साल पहले है यह क्या है यह समय बीत गया है और इसके पहले का sentence आया है तो आप इस sentence को कैसे बनाएंगे अमन learned English two years ago अब यहाँ पर देखे अगो का यूज किया गया जब आपके sentence में किसी समय से पहले होगा किसी बीते हुए समय के पहले का sentence आया होगा तो आप अगो का यूज करेंगे इस तरह से तो इस video lecture में मैंने आपको तीन preposition के बारे में बताया पहला preposition क्या था on और दूसरा preposition क्या था within और last यानि तीसरा preposition क्या था ago जानि तीन preposition के बारे में आपको इस video में पता चला झाल झाल